सब्सक्राइब करें डी क्रिकेट चैनल को और बैल आइकन को क्लिक करें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर ख़बर पहुँचे आपके पास सबसे पहले हेलो फ्रेंड्स डिजायर क्रिकेट में आप सभी का स्वागत है विराट कोली के शतक से खुश होकर तिरंगा लेकर मैदान में पहुचा उनका एक फैन और उनसे विचलित होकर आउट हो गए हार्दिक पांडिया जी हाँ भारत और न्यूजिलेंड के बीच तीन एक दिवस्य सिरीज के मैच का आखरी मैच कानपूर के ग्रिन पार्क स्टेडियम में खेला जा रहा है जहां सुरक्षा चक्र में उस समय बड़ी सेंध लग गई जब भारतिये कप्तान विराट कोहली के शतक पुरा करते ही एक प्रसंशत मैदान में तिरंगा लेकर उनके नाम की जर्सी पहने मैदान में जा पहुचा दरसल कानपूर के ग्रिन पार्क स्टेडियम में जैसे ही कोहली ने अपना शतक पुरा किया और वो अपना बल्ला उठा कर दर्शकों का अभिवादन कर रहे थे तभी मीडिया गैलरी की तरफ से एक प्रसंशत कोहली के नाम की जर्सी पहने भारत का जंडा लेकर मैदान की तरफ भागा लेकिन जब तक वो विराट खोली के पास पहुँच पाता इसे पहले ही बाउंडरी वाल पर तैनात सुरक्षा करनी दोड़ कर उसे पकड़ लिया हाला कि इस वज़े से मैच को कुछ देर के लिए रोका भी गया शायद इसलिए हार्दिक पांडिया का एक आगरता भंग हो गया और उसकी वज़े से अगली ही गेंद पर भारत के विस्पोटक बल्ले बाद हार्दिक पांडिया ने अपना विकेट गमा दिया तो अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया तो क्रिपेस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें और हाँ डी क्रिकेट को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद